आज मैं आपको बताऊंगा कि हम OneDrive को अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपना अकाउंट पहले से ही साइन इन कर लिया था, तो मैं दोबारा आपको अकाउंट बनाकर नहीं दिखा सकता। लेकिन अगर आप अकाउंट बनाना चाहते हैं तो आप जैसे ही OneDrive खोलेंगे तो वो अकाउंट बनाने के लिए आपको बोलेगा। उसमें आप अपना जीमेल, मोबाइल फ़ोन का नंबर ऐड कर सकते हैं और एक पासवर्ड सेट कर सकते हैं। बस इतना ही सिंपल होता है, जिससे आपका अकाउंट बन जाएगा। तो अब हम यहाँ से आपको बताना स्टार्ट करेंगे फंक्शंस इसके। ये होम स्क्रीन है जिस पे रिसेंट फाइल्स दिखाता है। आप देख सकते हैं इस पर थोड़े टाइम पहले जो फाइल्स अपलोड हुए हैं वो शो हो रहे हैं। इसके बाद जो फाइल्स का ऑप्शन आता है, इसमें सभी फाइल्स दिखाता है जो आपने अभी तक अपलोड किए हैं। और यहाँ पर ये शेयर्ड का ऑप्शन है, जो आपने दूसरे के साथ शेयर करे हैं वो यहाँ पर शो होगा। और यहाँ पर फ़ोटोज़ के ऑप्शन है, जिसमें आपने जितनी फ़ोटोज़ यहाँ पे अपलोड किए हैं वो सब शो होगा। फिर मी वाले ऑप्शन के अंदर आपको सारी सेटिंग्स वगैरह मिल जाएंगी और आप हेल्प भी ले सकते हैं यहाँ से। अभी जो आप अगर OneDrive को फ्री वर्जन यूज़ करेंगे तो आपको फाइव जी बी का स्टोरेज मिलता है, लेकिन अगर आपके लिए स्टोरेज बहुत कम है तो आप चाहें तो इस पर और स्टोरेज ख़रीद सकते हैं। तो अब हम आपको बताएंगे कि इस पर एक्चुअली फ़ाइल अपलोड कैसे किया जाता है। तो आप अगर टॉप में देखें तो आपको तीन ऑप्शंस दिखेंगे। उसमें जो सेंटर का ऑप्शन है, जो प्लस का निशान है, उस पर क्लिक करें आप। इसमें कुछ ऑप्शंस आएंगे, तो आप इस पर चाहें तो एक फ़ोल्डर बना सकते हैं, कुछ अपलोड कर सकते हैं, फ़ोटो वगैरह ले सकते हैं। लेकिन अभी हम अपलोड पे जाएंगे। यहाँ से हमें फाइल्स में लेके जाएगा। इसमें आपके फ़ोन में जितने भी फाइल्स हैं वो शो होंगे। इन फाइल्स में से आप जो भी फाइल अपलोड करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हैं और क्लिक करते ही वो अपलोड हो जाएगा। जैसे अगर मैं ये इमेज अपलोड करता हूँ तो अभी हो जाएगा। आप नीचे देख सकते हैं शो होता है अपलोडिंग टू फाइल्स। अब मैंने फ़ोटो शेयर किया था तो ये फाइल्स में आ जाना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे शो हो रहा है I M G के नाम से और ये फ़ोटो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। बस बहुत ही सिंपल यूज़ होता है। अगर आप चाहें तो इससे दो फ़ोन्स के बीच में फ़ाइल शेयर भी कर सकते हैं। वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। Thank you.